पोषण स्थिति। सभी लोगों में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए हमने खाद्य की उपलब्धता, उसकी पहुँच व लोगों की क्रय शक्ति पर चर्चा की। विभिन्न योजनाओं से हमने यह भी जाना कि गरीब वर्ग को ये योजनाएँ कैसे मदद पहुँचा रही हैं। वास्तव में क्या लोगों को खाद्य सुरक्षा प्राप्त हो रही है? इसे जानने का सबसे आसान तरीका है कि उनकी पोषण स्थिति का चिकित्सकीय या कुछ वैज्ञानिक पद्धति से जाँच करना। वैज्ञानिक पद्धति व्यक्तियों के उम्र एवं लंबाई तथा वज़न के अनुसार होती है। वैज्ञानिक पद्धति में सबसे प्रमुख है बीएमआई बॉडी मास इंडेक्स अर्थात शरीर द्रव्यमान सूचक। बीएमआई आंकड़े विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू द्वारा प्रमाणित हैं। हम सामान्यतः कुपोषित व्यक्तियों को देखकर ही पहचान सकते हैं, जैसे अत्यंत कमज़ोर, बहुत कम वज़न एवं अत्यधिक मोटापा, परंतु कुछ कुपोषितों को साधारण रूप से देखकर हम पहचान नहीं सकते। ऐसे लोग हमारे देश में 30 से 40 प्रतिशत हैं। कुपोषित लोगों की इतनी बड़ी आबादी खाद्य सुरक्षा की दृष्टि से अत्यंत चिंता का विषय है। जन्म से पाँच वर्ष तक के बच्चों के लिए डब्ल्यू एच ओ द्वारा निर्धारित सारणी के बारे में हमने आईसीडीएस खंड में पढ़ा है। पाँच से उन्नीस वर्ष तक के उम्र के बच्चों के कुपोषण दर को जानने के लिए बीएमआई का सहारा लेते हैं। इससे हम लंबाई व उम्र के अनुसार वज़न का पता लगाकर बीएमआई ज्ञात करते हैं। हमने कुछ ग्रामीण स्कूलों के बच्चों का बीएमआई ज्ञात किया। बीएमआई का विश्लेषण करने पर हमने पाया कि कुछ बच्चों का शारीरिक व पोषण स्तर ठीक नहीं है। प्राप्त आंकड़ों के आधार पर हमने बच्चों से उनके खान पान व पोषक आहार पर विस्तृत चर्चा की। आइए उदाहरण के माध्यम से एक बच्चे का बीएमआई ज्ञात करने का प्रयास करें। नाम, रानी, महिला, आयु 15 वर्ष 6 माह, लंबाई एक मीटर चौंतीस सेंटीमीटर, वज़न 26 किलोग्राम। बीएमआई बराबर शरीर का वज़न किलोग्राम में बटे लंबाई गुणित लंबाई मीटर में। रानी का बीएमआई 26 बटे एक दशमलव तीन चार गुणित एक दशमलव तीन चार बराबर छब्बीस बटे एक दशमलव सात नौ बराबर चौदह दशमलव पाँच दो। अब हम रानी के बीएमआई का डब्ल्यू एच ओ द्वारा प्रमाणित सारणी में अवलोकन करते हैं, जो कि पुस्तक के अंतिम पृष्ठ पर है। यह सारणी 5 से 19 वर्ष तक के बच्चों, लड़का एवं लड़की के लिए अलग-अलग के लिए उपलब्ध है। बीएमआई विश्लेषण सारणी के अनुसार रानी का बीएमआई कुपोषित संकेतक के खंड में है। यह स्थिति रानी को कुपोषित यानी कमज़ोर होने का संकेत है।
ऐसी अवस्था में रानी को अतिरिक्त पोषक आहार की आवश्यकता है। सामान्यतः 19 वर्ष के पश्चात व्यक्तियों की लंबाई का बढ़ना लगभग स्थिर हो जाता है। इसलिए 19 वर्ष से अधिक अर्थात वयस्कों के लिए एक अलग पैमाना बनाया गया है। वयस्कों का बीएमआई ज्ञात कर निम्नांकित सारणी से पोषण स्थिति का विश्लेषण किया जा सकता है। तालिका क्रमांक 20.4 वयस्कों का बीएमआई विश्लेषण तालिका। एनआईएन के एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में लगभग 35 प्रतिशत वयस्कों का बीएमआई 18.5 से कम है, जबकि 10 से 13 प्रतिशत वयस्कों का बीएमआई 25 से ज़्यादा है। हमारे देश में जो बच्चे कुपोषित दिखाई देते हैं, उनके संभावित कारणों में से एक है कि उनकी माताओं को उचित पोषण आहार न मिल पाना। महिलाओं की शारीरिक स्थिति का बच्चों के पोषण से सीधा संबंध रहता है। आज भी कई महिलाओं को पौष्टिक भोजन और अन्य ज़रूरी चीज़ें, खासकर गर्भावस्था के दौरान प्राप्त नहीं हो पाती। इससे गर्भ में बच्चे का समुचित विकास नहीं हो पाता, बच्चा कम वज़न का पैदा होता है और वह जन्म से ही कुपोषण का शिकार हो जाता है। ये बच्चे अपनी बढ़ती आयु में भी कुपोषण से प्रभावित रहते हैं, जो इनके वयस्क होने पर भी बना रहता है। ऐसी स्थिति में इनके स्वयं माता-पिता बनने पर इनकी आगे की पीढ़ी पुनः कुपोषण से प्रभावित हो सकती है और यह क्रम निरंतर जारी भी रह सकता है। हमें इस क्रम को तोड़कर इन लोगों को कुपोषण से बचाना होगा, तभी खाद्य सुरक्षा का उद्देश्य पूरा होगा।